प्रिधानमंत्री जी एनाई के साथ बात करने के लिए धन्यवाद 2019 में negativity की बात नहीं करनी चाहिए लेकिन 2018 की जो negative news है उसी से शुरुआत करूँगी चुनावी हार के बाद आपकी पार्टी कितनी confident है कि 2019 के चुनाव जीत पाएंगे आप आप सबका बहुत बहुत नमश्कार और दर्शकों को भी मेरी तरफ से 2019 की शुपकामनाई नववरश प्रारम हो रहा है तो मैं चाहूँगा कि देशवासी अपने सपने पूरे करने के लिए और अधिकुत सार उमंग के साथ आगे बढ़े हैं और यह नहीं को भी मैं चाहूँगा अनेक अनेक शुपकामनाई यह आपके भी प्रगती हो आपका भी विस्तार हो जहां तक 2018 का सवाल है मेरी दरश्टी से बहुती सफल वर्स रहा है चुनाव देश की अनेक पहलूओं में से एक छोटा से पहलू होता है बाकी बहुत सारे होते हैं अगर आज हिंदुस्तान में गरीब व्यक्ती को पांच लाख रुपिये तक इलाज के सुविधा सरकार देती है वो आईश्मान भारत यह जना अभी तो सौदीन नहीं हुए है करीब 6-7 लाख लोगों ने इसका लाब लिया है इतनी बड़ी मौत्रा में लोग अपनी तीन चीन चार चार साल से बीमारी जेल रहे हो और आज अगर उसको मुक्ती मिलती हो तो मैं उसे कैसे असफ़र मान सकता हूँ मेरे लिए तो सबसे बड़ा संतोष का विशे है दुनिया आज क्लाइमेट चेंग, ग्लोबल वार्मिजी चर्चा करती हो और भारत को कभी उसमें दोशी माना जाता हो दुनिया में परियावरन खराब करने वाले देशों में हमारी गिंती होती हो उस देश को 2018 में उनाइटेड नेशन्स अगर चेंपियन ऑफ अर्थ है वोड़ दे करके एन्वार्मेंट की प्रोटेक्शन का लीडर के रुप में देखे तो इससे बड़ा गर्व क्या हो सकता है हमारा देश आजात हो इतने साल हुए अठारा हजार गाओं ऐसे थे जब मैं आया बिजली नहीं थी इसी 2018 में सभी गाओं में बिजली पहुँचने का काम पूरा हुआ ये सफलता नहीं है तो और क्या है स्पोर्ट का ख्षेतर देखिए 2018 में जो स्पोर्ट हुए इन स्पोर्ट में भारत के बच्चों ने बहुत कमाल के आए नमबर ओप मेडल्स भी जादा आये हैं और टियर टू, टियर थी सिटी, इवन गाओं के बच्चे गरीपरिवार के बच्चे आज देश का नाम रोसन कर रहे हैं पैरा एजलेट्स के में भी भारत के बच्चों ने बहुत बड़ी कमाल करके दिखाईए यह एक प्रकार से खेल कुद लो अब 104 सेटलाइट का आस्मान में जाना रेकॉर्ड होता है वैज्यानिकों काम देखिए बंपर क्रॉप 2018 में बंपर क्रॉप हुआ है यह भी अपने आप में यहने कोई भी क्षेतर देख लीजिए भारत अनेक प्रगती की उज़ाईओं को पार करता चला गया है पुराने सारे रेकॉर्ड तोड़ता गया है और इस हरत में मैं देखू तो 2018 का सवाव भारत के लिए भावती उजवल सवाव समय रहा है वो तुम्हें मानती हो लेकिन मैं चुनावी असफलता के बारे में कह रही थी चुनाव को लेकर पांच राज्य में चुनाव हारी है BJP और आप रधान मंत्री हैं BJP सरकार की, NDA सरकार की तो क्या आप इसे एक हार नहीं मानतें इसे असफलता नहीं मानते पहली बात है तेलंगणा और मिजवरम वहां भारती जनता पार्टी सत्ता पर आएगी ऐसी बात ना कोई सोचता था ना कोई कहता था ना बीज़ेपी कहती थी जिन तीन राज्यों की आप चर्चा कर रही हैं चत्रीस गड़ में साफ साफ नतीजह आया इसमें भारती जनता पार्टी का पराजय हुआ लेकिन दो राज्यों में हंग एसेंबली बनी हैं दूसरी बात है कि 15 साल की एंटी इंकमन्सी को ले करके हमारे लोग मैदान में थे और स्वाभाविक है कि हमें जो कुछ भी कमी हुई है उसकी हम चर्चा भी कर रहे हैं और योजना भी कर रहे हैं लेकिन उसके साथ साथ पिछले दिनों हरियाना में स्थानिय स्वराज के चुनाव हुए है सारे चुनाव हम जीत गए हैं अत्रिपुरा के अंदर 90-95% विक् हो और भारतिय जिन्ता पार्टी है और भारतिय जिन्ता पार्टी के साथ जुड़े हुए लोग चुनाव जीत करके आजाएं सभी पंचाय तुमा तीस-पैंतिस हजान लोग विजय होकर करके आएं जीत और हार यही एक मांदर नहीं होता है आप वोट शेर और सीट के बारे में कह रहे थे जहां जहां आपने कैंपेइनिंग के इन इलेक्शन्स में वहाँ पर वोट शेर जो है सीटों में तबदील नहीं हुई और कुछ राजनेतिक विशेशाग और मीडिया कह रहे हैं कि ऐसे लग रहा है जैसे मोदी वेव या मो नंदन करता हूं क्योंकि जब वो यह कहते हैं तो इस बात को स्विकार करते हैं कि मोदी मैजिक नाम की कोई चीज है मोदी लहर है इस बात को स्विकार कर रहे हैं लेकिन साथ साथ यह भी देखिए आप 2013-14 के कालखन के अख़बार निकाल दीजिए टीवी निवाइट निक सभ्ष जड़न पर्संस एक टो कम हुए वह हो एक दो ज्धा फूआ वह ही है अब उनकी जिम्म險वारी है इजिन के लिए काम करते हैं उनके लीए उनको कुछ ने कुछ ने कुछ ने नरेटीम में आशित करना पढ़ए कि मोदी लहर नाम की कोई बात है, मोदी मेजिक नाम की कोई बात है जहां तक मेरा सवाल है, मैं समझता हूँ कि लहर सिर्फ जनता की आशा आकांग्षाओं की होती है लहर सिर्फ जनता को हमारी आशा आकांग्षाओं कौन पुरी कर पाएगा उस विश्वास की होती है और आज हिंदुस्तान में विश्वास पनपा है आज हिंदुस्तान में युवापीडी के एस्पिरेशन्स बढ़े हैं तो मैं समझता हूँ यह अपने आप में नया उमंग, नया उत्सा, नया विश्वास का बातावन पदा कर रहे हैं पर opposition parties ये मान के चल रहे हैं कि अगर Modi wave नहीं है या Modi magic कम हो गया है तो BJP को 180 से कम मिलेगा और 180 एक club 180 group है तो वो एक anti-Modi या non-Modi factor को लेकर चल रहे हैं क्या ये हो सकता है आप ये picture कर सकते हैं कि 2019 के चुनाव में एक 180 से कम आ सकते हैं BJP के? पहली बात है कि अगर वो इस प्रकार के हिसाब किताब नहीं लगाएंगे और ऐसी बाते नहीं फैलाएंगे तो उनके गड़बंदन में लोग कैसे जुड़ेंगे? उनको अपने गड़बंदन में लोगों को जोड़ने के लिए कुछ ने कुछ तो बड़ी-बड़ी बाते कोई साइन्टिफिक चीज है कि यह तो एक लिमिटेड मैंने जो वर कहां जो 2013-14 में भी यही लोजिक था उस समय भी दोसों से कम बली क्रब की चर्चा इसी टोली ने की थी यह सैट आप परसन जो मैं कह रहा हूं उसको आप भली बात जानते हैं कॉड है तो यह उनके लिए रहता है जहां तक भारती जनता-पाटी का सवाज है हम हमारे देश के सामयन्य मानवी की समचदारी पर अविस्वास न करें मैं सभी पुलिटिकल पंडिकोतों को ये कहता रहा हूं कि हम सामान्य मानवी की समझदारी पर भरोसा करें आखिन हिंदुस्तान का सामान्य मानवी को इस सरकार का ऐसा क्या अनुभव हुआ है कि जिसके कारण 2019 में इस सरकार से धूर जाने की कोशिश करेगा पांच साल पहले के अख़वार देख लीजिए और मैं तो आपसे कहूंगा मैं भी आपको भेजूंगा कि 2013-14 की हिड्लाइन क्या हुआ करती थी और आज हिड्लाइन क्या होती है तो सामान्य मानवी इन सारी बातों को समझता है और मेरा देश की जनता जनार्दन पर भरोसा है मेरा देश के युवाओं पर भरोसा है अगर आप ठीक है अगर उनके नारेटिव पे ना जाएं अगर आपके नारेटिव पे जाएं तो आप 2013 से आप आपके नारेटिव में कांग्रिस मुक्त भारत काई बार आ जुका है लेकिन जिस तरह नतीजे आ रहे हैं सामान्य जो वो कॉंग्रेस को एक विकर्प एक आप्शन मान रहा है इसलिए तो हिंदी हार्ट लैंड में जहां आपकी इतनी जड़ स्ट्रॉंग थी अब वहां पर कॉंग्रेस की सरकार आ गई है तो कॉंग्रेस मुक्त भारत का जो गोल था आपका वो तो साकार नहीं हो पा रहा है मैंने इसकी बहुत बड़ी व्यक्षाट विस्तार से की है पहले भी की है आज कर रहा हूं से नहीं है देखिए कॉंग्रेस के लोग भी कहते हैं कि कॉंग्रेस एक सोच है कॉंग्रेस एक कल्चर है इतने सानों तक मुख्य धारा में वो कल्चर रहा और उसके करण कम अधिक मा मत्रा में हिंदुस्तान के राजनीतिक जीवन का वो कल्चर बन गया सभी दिलों में कुछ न कुछ रूप से पहंच गया और वो कल्चर क्या जातिवाद परिवारवाद वांशवाद अंडेमोक्रेटिक करप्शन भाई भतिजावाद इसके आंसपा से राजनीतिक कल्चर कि इने कॉंग्रेश इसको प्रमुक्त तो करती मैं जब कॉंग्रेश मुक्त कहता हूं 170 इस प्रकार की मैं आप इस प्रकार के कल्चर के खिलाब देश को मुक्त कराना चाहिए और मैंने यहां तक कहा है कि कॉंग्रेस को भी कॉंग्रेस कल्चर से मुक्तब होना पड़ेगा इंस्टिटूट रहे या न रहे यह चर्चा का विशन ही तो और मैं तो मानता हूँ कि लोग तंत्र में मजबूत विरोधी दल होना चाहिए लेकिन दुर्भाग है कि हाज देश को एक बहुत बड़ी कमी महसूस हो रही है कि कॉंग्रेस उस काम को करने में भी विफल गई है 2017 तक शायद मोदी अमिच्शा फैक्टर को एक कहा जाता था कि you cannot beat this combination लेकिन अब ऐसे लगता है जैसे कि यह जो एक leadership है इसको अब जिम्मदारी लेनी होगी that magic is not there, you are losing elections, you are losing तो फिर अगर narrative आपका अगर इतना सफल है तो फिर ऐसे क्यों हो रहा है कि election हार रहे है तो leadership को क्या responsibility नहीं लेनी चाहिए पहली बात यह है कि जो लोग वे कहते हैं कि भारतिय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी और अमित सहा के कहां चलती है तो वो लोग भारतिय जनता पार्टी को न जानते हैं न समझते हैं भारतिय जनता पार्टी विश्वकी सबसे बड़ा संगटर है पोलिंग बूथ की मजबूती पर भारतिय जनता पार्टी चलती है मेरा बूथ सबसे मजबूत इसके लिए हमारा कारकरता तिन सो पैंसट दिन लगा रहता है और इसलिए एक या दो लोग ही भारतिय जनता पार्टी चलाते हैं ये उन लोगों की सोच हैं जो भारती जनता पार्टी को जानते नहीं है एक लोगतांत्रिक संगठन है हर स्तर पर कारकरताओं का नेतरुत्व हैं उस नेतरुत्व के बलबुते पर समाज का विश्वास पैदा हुआ है उसी की क्यूमिलिटिव एफेक्ट होती है कि भारती जन सबका विकास इस मंतर को ले करके जन विश्वास को जीतते हूए प्रगति कर रही है भारतिये जन्ता पार्टी मैने अभी गिनाया आपको आसाम हो, हरियाना हो, त्रिपुरा हो तो मॉरल डाउन नहीं है पार्टी में मॉरल डाउन होने का कोई ऐसा कारण ही नहीं है एक आत्मविश्वास है पूरे आत्मविश्वास के साथ बरी पार्टी आगे बढ़ रही है और 2019 में भी देश की जनता पर जिसका भरोसा है वो हम लोग है जनता के भरोसे पर समर्पित है हम लोग है और जनता के साथ जुड़े हुए कोई लोग है तो हम लोग है 2018 में ये जो चुनाव हुए बहुत से राजनिति विशेशक के कहते हैं अगर आप पीछे देखे तो क्या नोटबंदी की जरूरत थी उसके अब्जेक्टिव्स जो थे वो आप देखिए हमारे देश में बार बार खबरे आती थी काला धन, काला धन और कोई इस बात से इंकान नहीं करता है कि देश में पेरलल एक़ॉनमिक चल रही थी इसको कोई इंकान नहीं कर सकता उद्वपतियों के गर से, वापारियों के गर से, बाबुओं के गर से बिस्तर के, नीचे से नोटी मिलती थी मोरे भरवर के पड़ी हुई नोटी मिलती थी ये सारी चीजें इस बात का दियो तक है कि हमारे देश में formal economy की बहुत अनिवारियता थी ये parallel जो economy थी इसने देश को एक प्रकार से भीतर से खोखला कर दिया था नोड बंदी ने सबसे बड़ा काम किया है और जो आने वाले दिनों में देश को बहुत ही मजबूती आर्थी ग्रूप से मजबूती देने वाला है और वो है ये जो बोरे भर भर करके नोटे पढ़ी रहती थी वो banking व्यवस्ता में आई है कि दूसरा आज आप नई पीडी से बात करो वो कहते हैं हमारे माबाप को जो करना पड़ा करना पड़ा वो जमाने में वे साथ टेक्स रिजिम ऐसी थे अब हम इमांदारी से करना चाहते एक इमांदारी का माहुल बना आए दूसरा आप पहले के तुर नाम है टैक्स नेट के मद्यम से खूला काम करने का इच्छा जग रही है इसको हम अच्छा मानेंगे नहीं बानेंगे दूसरा हमारे देश में करण सीजी डिपी के तुलना में कम होती जा रही है यह अपने आप में शुप संकेत है अधरवाइक जिस रूप से पहले चल रहा था उसी कम से चलता तो आज शायद हम इतनी बड़ी मात्रा में नोटों के धेर होते हैं हमारे देश में, शायद चीजे चलाना मुश्किल हो जाता है। पर ऐसी जटका देने की ज़रूरत थी क्या? यह जटका नहीं है। एक साल पहले हमने देश को कहा था कि यह एक व्यवस्ता है, अगर आपके पास इस प्रकार का धन है, आप जमा कराईए और उस में से आपको इतना इतना धन देना पड़ेगा, आपको मदद मिल जाएगी। कि उसकी तुलना में कम था, उसके बाद मैंने एक बार मीडिया के माध्यम से कहा था कि यह इसका फाइदा उठाईए, पार्लामेट भी भी कहा था, अगर हम इसका फाइदा नहीं उठाते हैं, तो परिस्तितिया ठीक करने के लिए हमको कोई कदम उठाने पड़ेगी। यह दिए रातinku रात नहीं हुआ हैं एक साल भर यह पारक्रिया चली है, बार-बार कहा गया है, उसके बाद यह करना पड़ा है, और यह देश के स्वास्ति एक करना जरूरी था, आर्थिक स्वास्ति लिए करना जरूरी, जहाँ तक आर्थिक विकास का सवाल है, अब कोई भी वबस्ता बदलते हैं तो इवन रेल भी जब पठरी बदलती है तो स्पीड थोड़ी कम होती है अब इसका बात का इंकार नहीं करते हैं इवन मन मौन सिंग जी प्रधान मंतरी से फाइनास मिनिस्टर थे अब जब एकॉनमिक रिफॉर्म होए था हमारे देश में आपको मालू हमें बाद में स्थिटी समझती चली गए आज हम भी हमारे जी ग्रोथ रेट था पूरी तरह पहुंच गए हैं लेकिन एक सफाई की जरुरत थी उसको हमने सफलता पुर्व किया है और अब एक मानसिक अवस्था भी बनी है देश की इस तरब जाने की सिर आपने ब्लैक मान अभी भी वो बाहर हैं वो जो अब्जेक्टिव्स थे पैरलल एकॉनमी बंद करने की और एकोनॉमिक अफेंडर्स को वापस लाने की वो अब्जेक्टिव्स अभी मिल खतब नहीं हो पाएं यूब नॉट भागना क्यों पड़ा अगर पहले जैसी सरकार होती यही दोस्ता लूटना है लूटते चले देना है देता चले खाना है खाता चले तो फिर उनको भागना भी नहीं पड़ता इन लोगों को भागना इसलिए पड़ रहा है कि यहां पर उनको कानून नियमों का पालन करना पड़ेगा पाई-पाई चुकता करने पड़े और इसलिए भागे जो भागे हैं उनको लाने के लिए आंतराष्ट्रे कानून होते आंतराष्ट्रे नीती नियम होते उसका पूरा-पूरा उपयोग किया जा रहा है ऐसे भगोणों के लिए मजबूत से मजबूत हमने कानून बनाए उनकी संपती जबत करने का कानून बनाए इतना ही नहीं वि स्वस्त हूं कि पहले इस देश से भागे हुए कोई वापिस नहीं आए इस सरकार के समय भागे हुए लोग आज नहीं तो कल कभी न कभी आएंगे डिप्लोमेटिक चैनल से भी प्रयास हो रहा है, कानूनी तरीके से भी प्रयास हो रहा है, कानून बना करके संपत्ती जबत करने के दिशा में भी प्रयास हो रहा है, और हम हिंदुस्तान का पाई पाई जो चुराने वारे लोग हैं, हम पाई पाई वापिस लाने के लिए प् पाले धन और बैंक एकाउंट में जो पैसे रखे जाते हैं विद्वेशों में जो एक प्रकार से हैवन बन चुके हैं उसके समने में विस्तार से वीशे रखा था और पहली बार जी ट्विंटी समीट में सभी देशों ने मिल करके इसको गंबीर समस्या माना था उसको आएंगे तो आने वाले समय में हमें वो रियल टाइम जानकारी देंगे और 2019 के बाद ये करीब करीब रियल टाइम जानकारियों का सिलसला सुरू हो जाएगा और इसलिए ब्लैक मनी को वापिस आना ही पड़ेगा आपके सारे स्पीचेज दो हजार तेरा से जो भी स्पीचेज थे टू जी थी जी सीड़ल्यू जी दामाज जी इस पे आप स्पीच पर स्पीच देरे जा थे लेकिन ये लोग तो अभी भी लोदी गार्डन में सेयर करते नजर आते हैं कोई जेल नहीं गया अशा है कि जमानत भी भी तो है जो जमानत पर है वो शायर कर सकते हैं कानून रोकता नहीं है लेकिन ये भी मानना पड़े जा कि इस देश का फस्ट फैमिली जिसको बना बोला जाता था चार-चार पीडी से जिन्हों ने देश को राज किया है उनको जमानत पर निकलना जो उनकी सेवा में लगे हैं वो ऐसी चीजों को दबाने में लगे रहते हैं और चीजों को भारने में लगते हैं ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है इस देश के भुद्पुर्व वित्तमंत्री उनको आज अधालत के चक्र काटने पड़ते हैं ये कोई छोटी बा कि हम मांते हैं कानून और प्रक्रिया में जो निकलेगा वो मोदी हो तो मोदी को भी भूगतना पड़ेगा वरना देश चल नहीं सकता है और इसलिए नहारा किसी व्यक्ति से समद इसमें को लेना देना है नकिसी संस्ता से लेना देना है merit के आधार पर department professionally काम करे आधालत जो फैसला सुना है उसके आधार पर आगे बढ़ना चाहिए लेकिन देश ज्यादा इंतजार करना नहीं चाहता है और इसलिए ऐसी चीज़े लटकने नहीं चाहिए इंतजार नहीं करना चाता इसलिए मोदी जी को वोट दिया ये कहते हैं लोग लेकिन पांच साल लग गए और अभी भी कुछ हो नहीं रहा ये देश को विश्वात है कि पांच साल में इतना सारा हुआ है इसलिए मोदी पर ज्यादा परोसा है चलिए जी एस्टी के मामले में इसको राहूल गांदी गबर सिंग टैक्स या फिर ग्रैंड स्टूपिड थॉट कहते हैं क्या आप मानते हैं कि टैक्स इंप्लिमेंटेशन में कमिया रह गई इसलिए काफी रोल बैक करना पड़ा और इस टर्म को आप कैसे कहते हैं गबर सिंग टैक्स जो है मतलब जबरन कोई टैक्स लगाया जाए मुझे लगता है जिसकी जैसी सोच होती है वैसे उसके शब्द होती है और इसलिए उसमें मेरा उलजना उचित नहीं होगा दूसरा विशह है क्या जीएस्टी की प्रक्रिया हो हिंदुस्तान के सभी राजनितिक दल सर्वसम्मति से की है कि नहीं की है प्रणाव मुखर जी जब फाइनांस मिश्ट हुआ करते थे तब से जीएस्टी का सिलसिला चला है और इसलिए जीएस्टी सभी राजनितिक दलों ने देश में एक अच्छी विवस्ता लाने की सोच का पनपी हुई विवस्ता है दूसरा पार्लामेंट में सर्वसम्मति से यह सब पारित हुआ है तीसरी बात है क्या जीएस्टी आने के पहले देश में टैक्स रेट क्या था क्या मेरे मिडिया के मित्रों के भी जिम्मेवारी नहीं है कि देश के सामान्य मानिव उसको सब पता नहीं होता है निकि हमें बताना भी थे चाहिए सरकार बार बार बता दी हमारे देश में 30-40 प्रतिशत टैक्स वाली चीज़े थी 30-40 प्रतिशत और हिडन टैक्स हुआ करता था सामान्य मानिव को पता ही नहीं चलता था और लोग लेते थे पैसे बार-बार टैक्स लगता था हर हर मुकाम पर टैक्स लगता था जी एश्टी के कारण इस सेंप्लिफाई हुआ आज 500 से ज्यादा चीज़े जीरो टैक्स में आ गई जो किसी समय बहुत उंचे टैक्स हुआ करते थे पिछले दिनों हमने जी एश्टी बनाने के बाद करीब बारा सो साड़ा बार सो ऐसी चीज़े जो जीवन सामाने जीवन ज stations कोई इञाएं कोई 155 पर सब्सक्राइसन इतना नीचे लिए और इसमें भी हमारा मत है कि इस काम को हम लिगातार करते रहते हैं के फिडबैक लेते हैं समभात करते हैं लेकिन यह निर्ड को आपको भी समझाना चाहिए ँस जीएस्टी काउंसिल में निर्णे होते हैं जीएस्टी काउंसिल में एक प्रकार से सभी राज्य सरकारे होती हैं उसमें एक भारत सरकार होती हैं सब की इक्वल पोजिशन है वहां कोई उपर नहीं कोई नीचे नहीं सब बराबर के हैं भारत सरकार भी एक राज्य के बराबर सरकारと思います और हुल हम पर यह समय अब आपने ही के लोगों को गाली दे रहे ग्या अपनी सरकारों को गली दे रहे हैं क्या और इसलिए सिर्फ राजनीती होला करना यह उचित नहीं है जहां तक में और रिच्छे करना पड़ता है और बजेट फाइनल होता है तो वह छुटी दे देते हैं हर राजे में होता है मैं बढ़ता होता है कि अब देश के सभी राजियों में जिस्वीशा को लेकर करके उसलिए बड़ा लगता है लेकिन मिल बैठ करके इसको ठिक करने का प्रयास किया जाता है दूसरा इतनी बड़ा परिवर्तन नाते हैं टक्नोलोजी डिवन है तो बहुत से छोटे वापारियों को थोड़ा अंकोपट हुआ है और यह थो हम भी मानते हैं कि थोड़ा तो अंकपट हुआ है लेकिन सरकार की सब्सक्राइब क्या है कि समझे उसकी समस्या का समाधान करें तो ऐसी जितनी बाते हमारे सामने आती हैं हम जीएश्टी काउंसिल में रखते हैं जीएश्टी काउंसिल उसका सरली करन में हम मिल बैठकर के आगे बढ़ते हैं अभी हमने दो महत्वपूर्ण फैसले करना हम चाहते थे कि एक जो 20 लाग रुपिया तक की जिम्मेवारी हमारे वापारियों को है उसकी स्थी में हम 45 लाग करकर करके उंको मुक्ति देना चाहते थे लेकिन जीएश्टी काउंसिल में हम नहीं कर पाए कुछी कुछ रिजर अब लिए टेक्स जीएश्टी और फिनिश मकान के लिए जीएश्टी उसमें उसमें भी हम जैसे रेस्टरॉंट के लिए हमने किया कुछ नहीं भी फाइव परसंट में सब कर देंगे उस दिशा में हम जाना चाहते थे उसमें भी कुछ लोगों के रिजरुशन से तो जीएश्टी सरल बने जीएश्टी कंजूमर के बैनिफीट को एक प्रकार से सुरक्षित रखे उस दिशा में चलते चले जा रहे हैं इतने कब समय में इतने बड़े देश में इतनी विवीतताओं के बीच यह एच्विमेंट जो हुआ है वो छोटा नहीं है फिर भी हम मान के चलते हैं कि हर चीज इतने बड़े देश में सुधरने के लिए संभावना होती हैं हम लगातार बडलाव कर रहे हैं लगातार नहीं नहीं चीजे ठिक कर रहे हैं सर आपका जो एक loyal committed voter base जो है वो है व्यापारी working class middle class आपने पुरूचरी का जिकर किया वो जो जैन साफ जिसने सवाल पूछे थे वो भी middle class working class व्यापारी था और वो भी वो ही सवाल पूछ रहा था कि हम middle class लोग जो है tax भरते रहते हैं लेकिन हमें कुछ राहत नहीं मिलता क क्या middle class के लिए आपके पास कुछ है जिससे उन्हें राहत मिल जाए पहली बात है middle class के विशे में हमारी सोच हमें बदलने पड़ेगी middle class कभी भी किसी की दयादान पर जीने के स्वभाव का नहीं है वे स्वाभिमान से जीने वाला वर्ग है और देश को चलाने में बहुत बड़ा योगदान देना वाला वर्ग कोई है तो मद्यमबर ये समाज है नीचे का तपका है उसको कुछ मिलना चाहिए इसकी positive सोच करना हम हमारा दाई तो समझते हैं देश हित में भी हमारा दाई ने सिर्विस लेने को हमें वोट देता है देश हित में भी हमारा मत है कि भारत का बढ़ता जाता जो मिल्ड क्लास बलक है उसकी चिंता करनी अब जैसे महंगाई आप 2013-14 से निकाल लिए इंफलेशन क्या था फिर मैं कहता हुआ हो कि कतरन निकाल के देख लीजिए आज क्या है हम 2% 3% पर लेकर आएगे इंफलेशन जो 18-18% पर पहुंचा था इसका सीधा बेनेफिट किसे को हुआ है तो मध्यमबर को होता है महंगाई अगर कंट्रोल होती है तो सबसे बड़ा जो सुविदा बरती ह क्योंकि मध्यमबर का व्यक्ति छोरी नहीं कर सकता मध्यमबर का वार्ग सामाजिक स्थिति में उसको जरहन सैने उसमें गिरावट नहीं ला सकता है उसको बहुत जिलना पड़ता है वह हमने उसपर समुक्तिक कराई माल लीजिए हम education में medical city बढ़ाते हैं बहुत बड़ी मा जहाज में लोग जाना चाहते हैं समय बचाना चाहते हैं वो जाते हैं रेलेवे के अंदर एसी कोच में ट्राविल करने वालों से ज्यादा आज हवाई जहाज में ट्राविल करने वाली संख्या हो गई है यह कौन लोग है मिले क्लास है उसको जाने की संभावना बनी तब जा रहा है दूसरा मिडल कास्ट के एस्पिरेशन के वाले काम कैसे हो जैसे यह आईश्वान भारती हो लगता तो ऐसा है कि वो गरीबों को पांच लाग रुपे तक की बिमारी में मदद कर रहा है लेकिन इसके कारण इतनी बड़ी संख्या में देश में अस्पताल बनेंगे इस योजना अब मुद्रा योजना के अंदर करीब 15 करोड लोन स्विक्रूत होना इतना बड़ा काम है इसका सबसे बड़ा बेनिफिशरी कोई है तो मिडल कास का व्यक्ति है हमारे देश में मिडल कास को घर बनाना हो तो कभी बैंकों से ब्याज में रियायत उनको नहीं मिलती थी दोड़ बंदी के बाद हमने मिडल कास को घर बनाने की जो लोन है आज अगर वो 20 लाख रुपिय की कीमत का घर बनाता है तो पांच साल के बाद जो बैंक में उसको मदद मिलेगी उसकी बच्चत करी 5-6 लाख रुपया होगी मिडल कास कि परिवार के 5-6 लाख रुपया मकान में बच जाना यह बहुत बड़ी काम है यह हमने किया है उसही प्रकार से मिडल चोथे नंबर पर दूसरे तिसरे नंबर पर हम पहुंच गए हैं स्टार्ट अप इको सिस्टम से इसका नाब भी जो एस्पिरेशनल यूथ है मिडल क्लास का वह हिम्मत का साथ का फाइदा उठा रहा है फिर छोटी-छोटी सीधी बाते हैं जैसे एलीडी बल मिडल कास के परिवार में अगर दस लट्टू लगे हैं बिजली के तो आज उसका 500-700,000 रुपया बिजली का बिल कम हो गया उसको बेनिफिट हुआ है इंकम ट्रेक्स में जो मदद मिली है उसको बेनिफिट हुआ है पैंशनर जो कभी 13-14,000 रुपया उसका पैसा कर देना है तो कोई भी विशे ले लिजे मकसीमम अगर सुविधा जनक काम हुए है तो मिलल कास के लिए हुए है चलिए तो फिर मैं आप किसान के बारे में कहती हूं बहुत से लोग कहते हैं कि किसान के लिए मूदी जी ने इतना नहीं किया जितना कि वो कहते हैं और राहुल उसमें क्षम्ता नहीं है कर्जा वापस करने की और दूसरी तरफ है जो लो एकनॉमिक ओफेंडर्स वो मजा लूट रहे हैं बाहर बैठे हुए तो उन्हें तो लगेगा कि राहूल गांदी उनके साथ है या कॉंग्रेस पार्टी गरीबों के साथ है किसान के साथ है इसके ल हवेसे कि हम सब किसानों का लॉपायक कद रहे हैं क्या कि हकी कदने नहीं किया है और आप उनके अपने सर्क्रियूरे देख ली गपनी इस्प्रकार का जूट और भर मीठ करने वाली बातों से पाइदा नहीं does सका कि भारत सरकार ने जो बैंकों से रुपिये लूट करके मौज करते थे हमने कानून बनाए हाथ तीन लाख करोड रुपया वापिस आया है जिसको आप कहते हैं कि लोग मौज करते हैं तीन लाख करोड रुपया वापिस लाने का काम इस सरकार ने किया है तो यह दोनों की तु अगर कर्ज माफी से किसान का जीवन मुक्त होता है मुदध होती है तो बिल्कुल करना चाहिए लेकिन क्या हुआ है इस देश में पहले भी सरकारों ने देविलाल जी के जमाने भी कर्ज माफी की थी 2008-09 के चुनाव जीतने के लिए कर्ज माफी की गई थी बार-बार कर्ज माफी करने के बाद भी ऐसी क्या कमी है व्यवस्ता में कि किसान कर्जधार बन जाता है और सरकार को चुनाव और कर्ज माफी चुनाव और कर्ज माफी का चरकार चलाएना चलता है तो उपाई ये हैं कि किसान को मजबुत बनाना, एमपावर करना, बीच से लेकर माजार तक सारी व्यवस्ताओं को सुविधा देना अब मुझे बताईए बीच किसान को अच्छा मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए हमारी सरकार ने कदम उठाए हैं किसान को पाद falou कि करीब सो योजना सालों से लटकी पड़ी पड़ी थी सीच आए हो अमने पाथिक का लकाचाह लगान और उसको हमने किसान को पानी पहुंचाने का काम किया चुनाव जितने के लिए सीचाएगी क्या जूरत थे वो लाखो करोड रुपे में ऐसे ही कह दें तम आपको तो आपने बहुत सारे स्कीम्स किये हैं जिसे जो आप अपने कैंपें स्पीच में कहते हैं या आपके वैसे स्पीच सॉयल कार्ड यूरिया यह सब आप स्पीच मे मेरा कहना है किसान को कर्ज होता क्यों है उसकी समझ्याओं का समाधान कर सभी कर्ज में हमें यह स्थिती बनानी चाहिए कि उसको कर्ज हो नहीं हम स्थिती बनानी चाहिए हम स्वाइल हेड कार्ड दिया किसान के लागत कम हुई जो फाल्तू दवाई डालता था फाल्तू फ फसल हिम सामय जा सकता है उसको समझ आने लगी है उसी का प्रिणा है involved in लेकिन उत्पादन के बाद वैलु एडिशन हमने बहुत बड़ा भ्यान चला है किसान योजना के तवरा और उसमें हम फूड प्रोसेसिंग वैलु एडिशन उस पर काम कर रहे हमारी हां कोल स्टोरेज की चेंज बनाने की दिशाम हम बहुत तेजे से काम कर रहे हैं वैर हाउ पर दूसरी जगांव होता है वहां से उठा करके आले आते दें रेलिवे का खर्चा करके लगाते दें हमने जोनिंग करने का प्रहास कि पहले जहां उत्पादन होता है और वहां जो जिरूरी आता है वहीं पहले पुरा करो ताकि यह वैरंट टैर बढ़ता ने चला जाए तो ऐसी छोटी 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 चीज़े इतनी की हैं कि जिसका परणाम है अब किसान को हमने अन्न दाता से ज़्यादा जूड़ करके अब उर्जा दाता भी बनाना चाहते हैं। हम चाहते हैं, हो अपने खेत में फसल के सिवाय के समय पर सोलार पैनल से विजली पैदा करें। हम सोलार परम दे रहें ताकि विजली का बिल ना आये, वो सोलार परम से अपनी खेती करें। उसकी कॉस कमवा, दूसरा MSP, किसानों की कई सानों से मांग थे, कि भेर स्वामीन आथन कमिशन को लागू करके, डेड़ गुना लागत का MSP दिया जाए, 22 फसलों में हमने ये निर्णे कर लिया, अगर 2007 में, जब ये स्वामीन आथन कमिशन का रिपोर्ट आया, उन्होंने MSP लागू कर दिया होता, तो धीरे धीरे दे वो विवस्ता परफेक्ट बन गई होती, और किसान कर्जदार नहीं हुआ होता, लेकिन वो करने के बजाए, चुनाव जीतने के रास्ते खोजना, तीसरी बात है, हम देश के किसानों को समझाना, ये मिडिया के भी जिम्मेवारी है, क्या कर्ज माफी करके किन किसानों को फायदा होता है, कितने किसानों को फायदा होता है, देश का बहुत कम बग ऐसा है जो बैंकों से लोन लेता है जादातर किसान साहुकार के पास से लोन लेता है और ये जब सरकार योजना बनाती है तो उसमें वो किसान नहीं आता है जो किसान को मरना पड़ रहा है वो इस व्यवस्था का हिस्सा नहीं है वो से बाहर है और इस लिए इस सिरफ चुनावी स्टंड किये जा रहे हैं फिर भी अगर राज्य सरकारे करती हैं तो हम उनको रोकते नहीं है हमने किसी राजसरकार को नहीं रोका है, कुछ बाज़ता सरकारों ने भी किया है तो जिस राज्य की जैसे सुविधा होगी वो करेंगे हम किसी को रोकते नहीं है लेकिन इस समास्या का समाधान दूर करने के लिए भारत सरकार committed है किसानों के ताकत बढ़ाने के लिए committed हैं, किसानों के समस्याओं का समाधान करने के लिए committed हैं और इसके लिए किसानों को empower करने के लिए जितने कदम उठाए जा सकते हैं उसको पूरी तरह उठाने का हम प्रहास कर रहे हैं अगर मैं एक issue पर बात करूँ जो आपके party के बारे में हैं। आपके party के जो workers हैं। party हमेशा leaders हो या workers हो। एक emotive issue हो रहा है आयोधिया में, राम temple का मसला। जैसे आपनी triple talak में आप ordinance ले आएं। राम mandir को लेकर ordinance लाना क्या है, is it a problem útil नहीं ला सकते है। राम मंदिर अभी तक सिर्फ इमोटिव इशू ही क्यों बनके रहे गया है। कर सकता है कि आजहादी के सत्तर साल भाद सरकारों में बैठे हुए लोगों ने इस मसले को रोकने के लिए भरपूर प्रयास किया है आज भी मामला सुप्रीम कौट में हैं एक प्रकार से पूर्णता के किनारे पाकर करके बैठा हुआ है मैं कॉंग्रेस के साथियों से विशे सब्सक्राइब करता हूं कि देश की शांती सुरक्षा भाईचारे के लिए अग्रह करता हूं कि वे उनके अपने वकिलों को कॉट के अंदर इस मसले में रुकावट द्रालने वाले एजंडा से बाहर निकाले रुकावटें न करें और सभी वकिल बित्र जो भी कॉंग्रे न्याएपालिकार सरकार की जिम्मेवारी जहां शुरू होती है हम पूरी तरह प्रयास करने ले तयार है आपने नाशनल सेक्योरिटी सुरक्षा के मामने में बात की तो उसमें काउस को लेकर गाए को लेकर जो लिंचिंग हो रही है कॉंग्रिस पार्टी और बुद्धी जीवी और यहां तक कि अब नसीर अदिन शाह खुद कह रहे हैं कि मुसल्मान जो है वो अपने आपको महफूज नहीं समझता हिंदुस्तान में और अब इमरान खान कह रहे हैं कि वो भारत के प्रधान मंतरी को सिखाएंगे कि माइनॉरिटी से कैसे सलूक किया जाता है तो आपका स्लोगन था सबका साथ सबका विकास तो अब आब बताईए कि ये इन सेक्यूरिटी मुसल्मानों में क्यूं है और इसके लिए आप एक एमपथी क्यूं नहीं आ रही बीजेपी के लीडर से पहली बात है कि ऐसी कोई भी घटना सब्यसमाज को सोवान नहीं देती है ऐसी घटनाओं के पक्ष में कभी भी आवाज उठनी नहीं चाहिए ये गलत है सरासर निंदन ये है दूसरी बात है क्या ये 2014 के बाद शुरू हुआ है तो ये समाज के अंदर आई हुई एक कमी का भी परणाम है इस थिति को सुधारने के लिए हम सबने मिलकर के प्रयास करना चाहिए मैं इस सरकार में यह होता है और उस सरकार में वह होता था उस चर्चा को बढ़ाने के पक्ष में नहीं हुँ एक भी गटना हो गलत है ये मेरा पश्ट मत है दूसरी बात है कि मात्मा गांदी जो कह रहे थे अचरे मिनोबाजी भावे कह रहे थे भारत के समिधान में जो भावनाओं को प्रगट किया गया है उसका भी आदर करना हम सब की जिम्मेवारी है हम दूसरे की भावनाओं का आदर करें तो हमारी भावनाओं को भी रक्षा होती है ये माहुल बनाने में सभी समझदार लोगों ने रोल करना चाहिए तीसरी बात है दुनिया में अरब कंटी के बहुत बड़े मुस्लिम विद्वान है उन्होंने एक बहुत अच्छा आर्टिकल लिखा था मैंने एकाथ साल पहले पढ़ा था इन्होंने कहा भारत से हमने सीखना सी ये दुनिया के लोग कह रहे है कि जहां विश्व के सभी संप्रदाय है बहुत बड़ी मात्रा में जनसंग्या है हर एक संप्रदाय की लेकिन इतने प्यार से मिल जूल करके जीते हैं रहते हैं जबकि हम एक ही संप्रदाय में मानने वाले लोग मारने काटने पर तुले हुए हैं ये गल्ब कंट्रीज के अंदर से लिखा हुआ एक मुस्लिम स्कॉलर का आर्टिकल है भारत को गर्व करना चाहिए कि हम सद्यों से मिल जूल करके जी रहे हैं समाज में घटना नहीं होनी चाहिए लेकिन समाज का जो मुख्य पहबरिक है वो क्या है उसको हमने पनाव समझना चाहिए और कोई किसी को हर चुनाव के पहले असमिशना लोगों को देखने रख जाती है तो किसे का लोगों का एजन्डा होता है ऐसी वेक्तिकर टिकाटी पड़ी के सबका साथ सबका विकास 18000 गाउं में बिजली नहीं थी हम ये पूछने नहीं गए कि किस संप्रदाय का गाउं था और 18000 गाउं को बिजली है हम सभागी उजना से आगे बढ़ रहे है देश के अंदर 4 करोड परिवार ऐसे ध्यान में आए कि जीन के पास बिजली नहीं है हम ये नहीं पूछते है कि किस संप्रदाय से है वो मंदिर जाता है कि मजजित जाता है गुद्वारा जाता है यह हमारा काम नहीं है 4 करोड परिवारों के घर में बिजली का दिया जलना चाहिए हमने तही किया कि माताएं बहने चूला जलाने से लकडी की चूले से धूयों की जिन्दी की जीती है हर एक को उससे मुक्ति दिलाने के लिए करीब करीब पहुंचा दिये 8 करोड तक पहुंचाने का लक्ष है और वो भी हम पूरा करके रहेंगे राजनीति खिंसा का जो मामला है यह केरल में करनाटक में और वेस्ट बेंगॉल में यह एक काफी पेचीदा मसला है आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे यह बहुत बड़ा दुर्भाग है कि लोक तंत्र में विरोधियों की आवाज दबाने के लिए से कोई भी कृत्य कहीं पर भी होता है देश के प्रधान मंत्री के तौर पर भारतिय जनता पार्टी के कार करता के तौर पर मैं इसकी घोर निंदा करता हूं हमने बहुत भुगता है अब देखिए पश्रिम मंगाल में भारतिय जनता पार्टी को अपने लोक तंत्रिक अधिकारों को भी प्रगट करने से रोक दिया जा है कोड के दर्वाजे खटकट आने पड़े हैं चुनाओं में हमारे लोकों को जिस प्रकार से मारा गया है यह लोक तंत्रिक लिए शुभान ही देता है केराल में आए दिन हमारे कारकरतों के हत्या हो रही है करनाटक में हमारे इतने कारकरतों के हत्या हुई जिसके हम कल्पना नहीं कर सकते हैं कमिल नाडव में हमारे कारकों की हत्या हुई है लेकिन यह प्रकार सी राजनीती हिंसा की भारत के लोक तंतर के उजवल भविश के लिए सभी राजलितिक दलों को सोचना पड़ेगा यह रास्ता सही नहीं है और मैं भारतिय जनता पार्टी के गार करता हूं को विश्वाद दिलाता हूं कि ऐसी किसी भी हिंसा के प्रूति को सरकार स्विकार नहीं करती है किसी भी दल के साथ हो किसी भी दल के द्वारा हो इसको स्विकार नहीं करती है हर किसे को न्याय मिले उसके लिए हम प्रतिबत है हम राज सरकारों से भी आगर कर रहे हैं राज सरकार अपनी जिसमेकार यह उजागर होकर के रहेगे, आज भले कुछ लोगों को रक्षा मिलती हो, लेकिन यह सब उजागर होकर के रहेगे, और मैं इसकी घौड निंदा करता हूँ. 2019 के चुनाव के लिए आप थिंग्स इन प्लेस की ऐसी राजनेतिक हिंसा ना हो और इलेक्शन बिल्कुल ही नॉन वाइलेंट तरीके से होगे? आपकी यह जो प्रोग्रेसिव आइडिया, प्रोग्रेसिव थौर्ट्स, आक्शन्स जो हैं, इसमें ट्रिपल तलाक ओर्डिनेंस भी शामिल है. आप और तों के लिए, मुस्लिम औरतों के लिए आप खड़े हुए, आपने कहां आप उन्हें मेंस्ट्रीम में लाना चाते हैं, तो एक समुदाए के लिए कस्टम्स ट्रडिशन क्यों और दूसरे समुदाए के लिए प्रोग्रेसिव थौर्ट ऐसे क्यों होता है, क्या इसमें डिविजन नहीं है? एक दुनिया के अंदर जो इस्लामिक कंट्रीज हैं, बहुत एक इस्लामिक कंट्रीज ने टिपल तलाग पर प्रतिवन लगाया हुआ है, इसलिए ये संप्रदाए का आस्ता का मासला नहीं है, अगर वो होता तो दुनिया के सभी देशों में टिपल तलाग चलता होता, लेकिन दुनिया इवन पाकिस्तान में टिपल तलाग पर रोख है, कानूनन रोख है, इसका मतलब हुआ कि ये जेंडर एक्विलिटी का मसला बनता है, सामाजिक न्याय का मसला बनता है, ये धार्मी आस्ता का नहीं बनता है, तो दोनों को अलग किजिए, दूसरा भारत इस सभाव सिस्मत का है, कि सभी को समान हक मिलना चाहिए, हिंदुस्तान में कुछ मंदिर ऐसे भी है, जिसके मंदिर की अपनी माननेता है, एक छोटे से दायरे में, कि यहाँ पूरुस नहीं जाते हैं, कुछ मंदिर हैं जहां ये हैं, तो इसमें सुप्रिम कोड की जो महिला ज समस्चा को देख करके, उसके सुझावदी हैं, कभी ने कभी उस पर भी चर्चा होनी चाहिए, मैं पॉलिटिकल इशूस पर वापस आती हूं, महा गठबंदन जो है, जिसका मजाग उड़ाया जाता था, ऐसे लग रहा है कि जैसे वो बनता जा रहा है, लेकिन के गठबंदन को समर्थन दे रहे हैं? पूरी तरह अनभिज्य हूं, दूसरा विश्य है, आखिर महागठबंदन, महागठबंदन ये क्यों बन रहा है? पांच साल हो गए, महागठबंदन ने देश के सामाजी आर्थी विश्वन को लेकर के कुछ सोचा हो, कुछ कहा हो, एक स्वर से कहा हो, ऐसा हुआ है क्या? नहीं हुआ है, अभी भी उनके हाँ से दो दो स्वर निकलते हैं, बिन्न बिन्न स्वर निकलते हैं, और आखिर करें हो लोग हो के हैं, ये खुद क्यों बचाने के लिए मैदान में सहारा ढूंड रहे हैं, एक दूसरी को हाथ पकड़ो बच जाएंगे, तो ये खेल चल रह है, उनका इरादा एक मात्र मोधी है, मोधी ये करो मोधी को वो करो, आप अख़वाल निकाल दीजे, पहला पेट एक नेता बोलेगा, मोधी ऐसा है, मोधी वैसा है, आप अखिर के दस पिज निकाल दीजे, दस अलगलग गटबंदन के साथिह अलगलग शफ़र में गालिय यह तो गटबंदन वाले खुद कहते हैं कि कोई आइडिलोजिकल यूनिटी नहीं है बट एनिबडी बट मोदी मतलब यह उनका लाइन है कि एनिबडी बट मोदी इसलिए वो किसी के साथ भी जुड़ जाएंगे तो जुड़ 2019 का चुनाव है वो एनिबडी बट मोदी वर्स चुनाव का दिशा निर्धारित करने वाली है भारत की जनता चुनाव का एजंडाताय करने वाली है भारत की जनता के एस्पिरेशन के साथ कौन है और भारत की जनता के एस्पिरेशन के खिलाब कौन है यह चुनाव का मांदन बनने वाला है देश की जनता जानती है कि यह तो देश की जनता ताहे करेगी कि यह सब लूटने वालों की ताकट इखटी हो रही है उसके जूड़ना है कि नहीं जूड़ना है और इसलिए जनता वर्षीज गठवंदन होने वाला है मोदी तो जनता जनादन के प्रेम और आशिजवाद का प्रती है और कुछ नहीं है तो आप तो बहुत हम्बल हो रहे हैं इस मामले में क्योंकि राजनेतिक विशेश अग्यों तो कह रहे हैं तो आप कह रहे हैं आईडियाज और एजेंडा ये इशू होगा और अगर आईडियाज और अगर मानके चले तो क्या एंडिये और एलाइस को जोड़ सकती है अपने गुठ में लगातार जूड रहे हैं हम लोग 2004 में उससे बहुत बड़ी मात्रा में सारे चोटे मोटे दल हमारे साथ जुड़े है नौर्स इसमें तो हम कहीं चीजों को जानती है अब तेलंग ना में गड़बंदन का क्या हाल हुआ है बुरा हाल हुआ लिग उसकी कोई चर्चा ही नहीं करता है वह गड़बंदन का पहला प्रयोग था पूरी तर अभी फल गया अभी जमुकेश्मिर में गड़बंदन के सब लोगों ने ताय किया था चुनाओं का वहिश्गार करेंगे जनता ने नकार दिया सेवंटीफोर परसन वोटिंग हो गया अभी असाम के अंदर यह सारा गड़बंदन एक बजू था भारती जनता पर यह बजू थी पंचयतों के चुनाओं में गड़बंदन का हाल बुरा हो गया बारती जनता पर जीद गई अभी त्रिपोरा के अंदर यहीं गड़बंदन के लिए लोग मैदान में थे खुलाग कोशिश कर रहे थे 80-90 परसन भारती जनता पर जीद गड़बंदन का हाल बुड़ा तो ऊपर यह नेता मिल जाए अपने सुरक्षा के लिए तो इसका मतलब यह नहीं जनत किया हुआ है तो ऐसे में आपको नहीं लगता कि आपके ऐलाइज इस वक्त चुनावी रिजाल्ट्स देखकर थोड़ा सा मसल फ्लेक्सिंग कर रहे हैं देखिए हमें पुरुन अबहुमत मिला है लेकिन हमने गड़बंदन का जो धर्म है उसका पार्ण किया है साथी द्व सारे निर्णे सहमती से होते हैं लेकिन ये बात सही है कि स्टेट का अपना एक पुलिटिक्स होता है और हमारे साथी दल भी ग्रो करे ये उनकी इच्छा रहेगे और हम भी चाहेंगे वो ग्रो करें हम कभी नहीं चाहेंगे कि हमारा साथी दल at the cost of साथी दल हम बढ़े बने our congress का के द्री भी आती हैं ड हम्रो कभी नहीं चाहेंगे कंग्रेस का खेल या But गुझाराइद के ये गड़बंदन की विश्यचता है कंग्रेस वाले कि सारे लोग हैं वो कभी न है कंग्रेस में से निकले हुए पर आवाज उठाकर के भार आयोई लोग है या कांघरेश विरोध वादमे से पाधा हूए लोग है और वहोई जब कांघरेश के पास जाता है तो सब पहले हुनको BENly मना देती है कॉंग्रेश उनको खाती है हमारा केस है जो भी हमसे जूरता है हो फलता है पुलता है खीलता है तो हमारी कोशिश यह रहती है कि हमारे सात्फी दल सखी ले, कहीं कुछ छोटी मोटी किसी क्या पेक्षार है ये तो उनको मन करता है कि दबाओ डालने से साथ फाइदा मिलता है तो कोई वो रास्ता लेता है किसे वो को लगता है, मिल बैट करके सब को साथ लेकर कर चलना सब की सुनना सब की बात को मान करना और देश में यह एक कल्चर बना है जिसमें हमने रीजिनल aspirations को महत्वत देना ही होगा और मैं इसमें committed हूँ regional aspirations को नकार करके देश नहीं चलाए जाए जाए क्योंकि आप Chief Minister रह चुके हैं क्योंकि मैं इसका महत्में समझता हूँ और इसलिए भारतिय जनता पार्टी जादा सफल है इन सारी चीज़ों है आप आपने इतने विजिट्स किये दक्षिन भारत लेकिन पीजेपी का footprint दक्षिन भारत में अभी तक नहीं हो पाया है और अब तो सिर्फ पांच महीने रहते हैं चुनाव के लिए क्या यहां पर alliances बनाएंगे क्या रजनी कांद कामला हसन किसी के साथ जुड़कर आप अपना footprint बढ़ाएंगे दक्षिन भारत में पहली बात है तो यह जो ब्रह्म पैदा किये गए ना यह तीस साल पहले जो बाते बोली जाती है आज भी वो डायलोग चल दे रहते हैं मैं चाहूंगा साथ जेसे मीडिया वर्ड अपनी narrative के शबन में सोचे जैसे कि सालों से कहते हैं कि भारतिये जनता पार्ट जयंगं उत्तर भारती हम में महाराष्टा में हम कभी करनाठाक के सरकार में तो यह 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 लोजिक कहां बैठता है यह हम दक्षिन में है इसलिए यह प्रकार का लोजिक ठीक नहीं है दूसरा भारती जनता पार्टी उच्छ वर्ण की पार्टी तो जान मंत्री से लेकर सारे लोगों का वर्ण कौन सा है मैं बोलना निचा तो उन्हों को प्रकार का बना दिया गया थिए ह३ह है फिर बना दिया गया हम शेहरी पार्टी और इसलिए इस लिए ही यह यह पुराने जन्तापडियो लगातार हमारी विस्तार के लिए प्रयास कर रहे दूपर हो उसे उस उस राज्य में भी हम साथ चलना चाहते हैं, हम ताकतवर नहों, उस राज्य में भी साथ चलना चाहते हैं, तो साथ चलना ही हमारा सिद्धान, रीजिनल एस्पिरेशन को बल देने के हमारे मुलवत सिद्धान से जुड़ा हुआ है। इतनी हो गई थी कि PM लेवल पर intervention करना पड़ा RBI का देख लीजिए tenure खतम होने से पहले चीफ को resign करना पड़ा और उनका allegation है कि BJP सरकार coffers खाली करना चाहती है RBI के coffers इसके बारे में आप क्या कहेंगे पहली बात है कि कॉंग्रेस को यह सब बोलने का कोई हकी नहीं है प्रधान मंत्री और PM को हो उसके खिलाब आपने NAC बना दिया था यह कौन से PM ऑफिस की ठाकत को आपने महत्य दिया था कैबिनेट इतना बड़ा निर्णे करे और प्रेस कॉंफरंस में पार्टी का एक नेता उस कैबिनेट के निर्णे के कागज को टुकड़े करे यह कौन सा इंस्टिटूशन का सम्मान करते हैं आप लोग आपने जुड़ी शरी को जो सिन्योरिटी के आधार पर जजज नियुक्ति किये जाते थे ओपनली कहा कि हम आइडियोलोजी के आधार पर जुड़ी शरी को टाय करेंगे और आपने सीनियर जज़ों को बाहर निकाल करके फै पढ़ा है आपने प्लानिंग कमिशन के लोगों को जोकरगों का बंच कहई दिया था मालू मैं कौन थे उसे में प्लानिंग कमिशन के वाईचर में और ऐसा बोला गया था इन लोगों के मुझे सभाय देता है जहां तक सिभी आई आंत्रीक व्यक्तिकत मामला आया तो सरकार ने नियाईक तो रुकुत से का भी आप लोग दोनों छुट्टी पर चला जी इंस्टिटूशन हमारे लिए प्राथ मिक्ता है और विया का सवाल आया स्वायम गवणर साहब ने रिक्वेस्ट की अपने नीजी कारणो से और में पहली बार आपको बताता हूं गोधर चेसा महिने से मुझे लगातर कहरे थे आए अब लिखित में भी कहा था हूं कि व्यक्तिक दूबसे उन्हों मुझे लिख करके भजा था इसाहए पोलिटिकल प्रेशन है तो एसंवाली नहीं अचीन पता है और मैं मानता हू और इडी के बारे में कॉंग्रेस का कहना यह इंबारस्मेंट डिरेक्टरेट बन गई है इस और्गनाइजेशन को भी इस्तमाल किया जा रहा है जैसे पहले कहा था कि एक वेंडेटा के तौर पर रेड्स हो रहे हैं यह लोग बोल रहे हैं अभिश्वराबुदिन के का जज्जमेंट आया है उस जज्जमेंट में क्या क्या लिखाए जरा पढ़ दीजिए कौट का जज्जमेंट है किस प्रकार से इंस्टूटिशन का दूरुपियों इन लोगों ने किया है देखिए हम साड़े चार से बैठ कि अपना काम कर रहा है और अगर विदेश से कोई व्यक्ति जो राजदार है वो भारत के कबजे में आता है तो हर हिंदुस्तानी को गर्व होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए अगर मिशल को बचाने के लिए कॉंग्रेस पार्टी का वरकर वकिल बनकर के पहुंच जाए त उसके बजाए आप अपनी पार्टी के वकील को भेज करके आप उसके मदद करने के लिए पहुंच जाते हैं चिंता का विश्य तो यह है उन्होंने तो नाम भी ले लिया है मिस्स गांदी कहा इटालियन पुत्र कहा मेरे पास मेडिया रिपोर्ट है मेरे पास और कोई जान किया है लेकिन आप चुप रहें आपने कभी कुछ नहीं कहा उन्होंने कहा कि अनलंबानी आपके दोस्त है ऑफसेट में आपने उनका नाम लेकर फ्रांस के प्रधान में फ्रांस के प्रेजिडेंट पर प्रेशर डाला डसौर पर प्रेशर डाला और उसकी वज़े से रफ व्यक्तिगत आरोप नहीं है एक सरकार पर आरोप है कि सरकार पर आवा मेरे पर व्यक्तिगत आरोप है तो उनको खोच करके निकालना चाहिए कि किस ने दिया क्या दिया कहां दिया कहां रखा सब निकालना चाहिए दूसरी बात है कि साउस्ट में मैंने विस्तार से इसका सुप्रीम कॉट तक मसला क्लियर हो चुका है सुप्रीम कॉट ने उसके बाल की Сейчас उदेर कर सारी चीजें निकाल करगे रख दी है क्रांस के रास्पति जी ने बयान दे दिया है भारत के प्रधान आप यहां का लिंक यहां यहां का लिंक यहां है यह तो दे नहीं पा रहें बोलते चले जा रहें अब मुझे बताईए उनको यह बोलने की बिमारी है तो मुझे बार-बार उसे में उलतते रहना चाहिए मैंने एक बार जवाब दे दिया सुप्रिम कोर से मामला आया दूसरी बात है देश में चर्चाइए होनी चाहिए कि आजहादी के बात लगातार डिफेंस डिल हमेशा विवादों में क्यों है ऐसा कौन सा वरकल्चर बना है कि देश में इस प्रकार से डिफेंस डिल को ही विवादों में डाल करके हमारे देश की सेना को और दुरबल करना का शडियंतर कौन कर रहा है क्या का रहा है दूसरी verse डिल में दलालों को क्या जूरूरत है कि ऊंद लो पिणा डिपरेंस डिल यहां तीसरी बात है मेक flourish इंडिया अगर सतर साल पहले शुरू होता होता भारत खुद अपने सब में सबना जाको दो बहू सकता है अब Up बंद होनी चाहिए और इसलिए मैं लगा हुआ हूँ मैं ट्रांसफर करने के लिए लगा हूँ यहां कोशिश कर रहा हूं दूसरी बात है जो लोग सेना को दुर्बल बनाना चाहते हैं आरोप के मर देते हैं क्या मुझे मेरत पर आरोप लगे इसकी चिंता करनी चाहिए कि मेरे देश की आवश्यक्ताओं को पुरा करना चाहिए मैंने ताइक किया है जितनी गालिया पड़ेगी मैं खाऊंगा जितने आरोब लगेंगे लगने दीजिए मैं इमानदारीक रास्ते पर चलूँगा राश्ट्र रक्षा को प्राक्षिक्ता देते हुए चलूँगा मैं मेरे सेना के जवानों को उनके नसीब पर नहीं छोड़ूँगा उनकी जो भी रिक्षार्मेंट है उसको खरीदना पड़ेगा तो प्रक्रियाओं को तेजगती से चला करके करूँगा मुझ पर आरोप होते रहेंगे तो भी करूँगा क्योंकि मैं इमानदारी और सत्य के साथ जीने वाला इंसान हूँ इसलिए जूटे आरोपों से डर करके मैं मेरे देश की सेना को दुरबल नहीं कर सकता हूँ मैं मेरे देश की सेना को निहत्ती नहीं कर सकता हूँ देश को जो आवश करता है वो मिलना चाहिए जो होनोंने कहा कि सरिजिकल स्ट्राइक्स का राज्णीती करण नहीं होना चाहिए था लेकिन हर एलेक्शन में जो उसके बात जो एलेक्शन हुए है बीजेपी उसे एक सक्सेस और एक पुलिटिकल तौर पर उसका इस्तमाल कर रहे है क्या ये गलत है पहली बात है कि मैं स्वयम इसमत का हूँ कि सर्जिकल स्ट्राइक का राजनीति करन नहीं होना चाहिए उसमें तो कोई विवादी नहीं है लेकिन जब सर्जिकल स्ट्राइक हुआ तो किसी सरकार के मंत्री ने बयान नहीं दिया है न प्रधान मंत्री ने बयान दिया है सेना के अपसर ने देश को जानकारी दी और वो भी इंफर्मेशन दी है और वो information यहां दी इतना नहीं टेलीफॉन करके पाकिस्दान को भी बताया गया था और जब तक पाकिस्थान को सुचित नहीं किया तब तक हिंदुस्तान के मीडिया को भी नहीं बताया गया था और सेना ने खुद ने आकर के अपना एक डिटेल डिपोर्ट दिया था वहीं बात समाप्त हो गई थी लेकिन देश का दुरभाग्य है कि उसी दिन पॉलिटिकल पार्टी के कुछ लीडरों ने सर्जिकल स्ट्राइक पर शक खड़ा किया पाकिस्तान के लिए तो इस प्रकार से बोलना जरूरी था को उनको मोरल टकाय रखने के लिए आवशक था लेकिन जो बात पाकिस्तान बोल रहा था वो हमारे देश के लोग बोल रहे अपने बात को वजन देने के लिए उधारन भी पाकिस्तान का दे रहे थे राजनीती करण वहीशे शुरू हुआ आपने देश की सेना के लिए अनाप सनाप सब्द बोले और मैं मानता हूँ कि जिनों ने इस प्रकार से देश की सेना पर इस प्रकार के आशंकाय की हैं सर्जिकल स्ट्राइक पर आशंकाय की और पहले ही दिन बयानवाजी करकर के इस प्रकार से उसको रौन दालने कोशिश की वो गलत हुआ है और इसलिए मैं स्पर्ष्ट मत का हूँ कि इसका कतही राजनीति करन नहीं होना चाहिए दूसरी बात है सहिने का गवरव करना उतना ही जरूरी होता है सहिने के पराक्रम का वरनन करना उतना ही जरूर होता है देश के प्रधानमंत्री के नाते देश की सरकार के नाते और देश के नागरी के नाते हम सब का दाईत्म बनता है कि 62 के लड़ाइक में भी हमारे सेना का प कुछ तो गवरवगान को राजनीती करन कहना अनुचीत है सर्जिकल स्ट्राइक्स यह सवाल मैं पूछ रही हूं पतानी जवाब आप देंगे की नहीं जो सर्जिकल स्ट्राइक्स जिस दिन हुआ तो कहा जाता है कि आपको लाइव इंफरमेशन दिया जा रहा था आपको वक्त आप क्या सोच रहे थे क्योंकि यह संभव था कि सर्जिकल स्ट्राइप अपरेशन सक्सेस्फुल ना हो तब उसकी जिम्मेदारी भी आप पर होती कि एक बॉच्च्ट स्ट्राइक है और यह भी हो सकता था कि लोग आपको एक वार मॉंगरिंग लीडर के तौर पर सम देखें जब ऊरी की घटना घटी और जिस प्रकार से हमारे सेना के जवानों को मार दिया गया जलाया गया उस घटना ने मुझे बहुत बेचेन बना दिया था और मैंने भीतर एक आक्रोस था मैं बेचेन हो गया था मैं केरल गया था मैंने केरल में पब्लिक मिटिंग में इसका जिकर भी कर दिया कि मैं अपने आपको रोक नहीं पा रहा था लेकिन मैं एक लोगतंत्रिक ववस्था का प्रतनी दिया हूँ और मेरा व्यक्तिगत गुसा मेरा व्यक्तिगत आक्रोस मरी व्यक्तिगत बेचेनी इस प्राव व्यवस्था पर कभी प्रभाव नहीं होना चाहिए मैं संतुलत समझता हूँ लेकिन ऐसा हुआ क्यों इसके लिए मैंने सेना के लोगों से लगातार चर्चाए की लेकिन मैंने अनुभव किया कि मुझसे तो सेना के अंदर आग ज्यादा लगी हुई है वे किसी भी हालत में इस परिस्तिती में देश के जवानों के मौरल के लिए भी उनको न्याय दिलाना चाहते है तो मैंने उनसे कहा कि आप पुरा डिजाइन करके लाइए मेरे पास क्या है किया है और मैंने का आप जीतना भी कर सकते हैं करिए अब सोचने में कमी मत करना फिर बैठके ताइक करेंगे कितना कर सकेंगे नहीं कर सकेंगे मैंने उनको खुली छूट दी उन्हों बुरा प्लान किया वो लेके आए मेरे पास दो बार हम को डेट बदलनी पड़ी इस आपरेशन की क्योंकि मैं फूल सिकुरिटी चाहता था हूँ अखिर कर आपरेशन ताय हुआ मैं जानता हूँ कि यह बहुत बड़ा रिक्स था और रिस्क मुझे राजनी थी फाइदे और नुक्षान वारा रिस्क में कभी सोथता नहीं हूँ मेरे जवान उनका कोई नुक्षान नहीं होरा चाहिए क्योंकि वह हमारे शब्द पर जिंद्गी लगाने लिए निकल पड़े हैं तो उसके लिए जो कुछ साधनों की जरूरत थी उसको भी कुछ साधन भी चुटाए गए तकि कोई तकलीफ नहीं हो दूसरा यह तह किया क कि उनकी ट्रेनिंग होनी चाहिए तो ट्रेनिंग बड़े स्पेशल तरीके से की गई और वह भी सिक्रेट से मैंटेंट करने तो स्पेशल ट्रेनिंग की गई उसमें भुभाग महां की अट्चने उसको भी देखा गया क्या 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 रुकावटे आ सकती इमेजिनेशन करना उसकी भी चिंता की गई और मैं इन चीजों को मेरे लिए बड़ा लर्निंग एक्सप्रियेंस था तो मैं भी उसको जरा बड़े चाहु से समय दे करकर देख कौन कहां रहेगा उसका मेंटीम के लोग वो भी ताई किया और ताई यह किया कि सूर्योदय कि पहले हमारे लोग वापिस आ जाने चाहिए और मैंने इस पस्ट आदिश दिया था कि सफलता मिले और विफलता उसकी चंता छोड़ देना लेकिन सूर्योदय के बहले वापिस प्रवापिस को पर जाएं और फिर लंबा खीचले अशना नहीं जो भी करना था लेकिन मेरे जवानों को मनने नहीं दूगा यह मेरा पहला उनको वेल ट्रेंड किया गया था और उनको खुद को निर्णे करने का मौका दिया था कि पताओ वेशना बड़ा रिस्की काम है तो चांट करके लोग निकाले थे इस प्रक्रिया में थोड़ा समय भी गया था देश में भी आक्रोष था कि मैं लाइव कॉंटेक्ट में था चीजे था लेकिन सुभे जानकारी आना बंद हो गया कि शुर्यदय होते तक मैं फिर बेचन होने लगा हूँ कि मन में होता था कि क्या हुआ गंटे पर से कुछ खबर नहीं आ रही है पढ़ना तो लगातार आ रही थी दिखले हैं पहले टुकड़ी यह दूसरी टुकड़ी यह लेकिन सुर्यदय होने के बाद भी मुझे खबर नहीं आने लेकित मैं फड़ा बेचन होने लगा हूँ अब मैं भी नहीं चाहता कि मैं अपनी तरफ से उदर कॉम्मुनिकेट करूं कहीं और तकलीव हो जाए तो काफी याने करीब करीब सुर्यदय के भी एक घंटे के बाद वो समय मेरे बहुत कठीन था बहुत मुश्किल था क्योंकि मैं जिंदा लोटने के ख़बर सुनने के लिए मैं बना राथ तक महां कितना नुक्षान हुआ वह बात का विश्य है लेकि मेरा जवान जिंदा कि वापिस हमारी सिमा में पहुंचे नहीं है लेकिन हमारी दो-तीन टुगडियां सेव जोन में आ गई है लेकिन चलने निकलते हो और कोहीं रहंगते हुई निकलते हो तो समय लगेगा लेकिन अब हमारा सेव जोन है इसलिए आप चिंता मत कीजिए मैंने का फिर भी आखिरी व्यक्ति के पहुंचने तक मुझे खबर चाहिए लेकिन वो हम करीब सुरियोदे के बाद दो घंटे तक वापिस आने का करम चला और आखिरी व्यक्ति आ गया तो फिर हमने केमिनेट कमिटे ऑन सेक्यूरिटे की मिटिंग बुलाई और उनको मिडिया ने आर्मी के लोगों ने आकर के सारा ब्रीट किया उसके बाद पाकिस्तान को बताना ये कामिनेट कमिटे ने सेक्यूरिटे रिताए किया और पहले पाकिस्तान को सुचना करों को ऐसा ऐसा हुआ है और उसके बाद मीडिया को पता आख तो पाकिस्दान के लोग टेलीफॉन पर आते नहीं थे मीडिया को गयरा बजे बुला लिया था मीडिया भी परिशान था कि यह क्या बात है बोलते नहीं कुछ बात करीब साड़े गारा पौने बारा बजे हुई तो बारा बजे फिर पेस को सारा देश को बताया तो मेरे लिए ये पल भाव थी एक प्रकार से एकसेटमेंट भी था चिंता भी थी और मैं पूरी तरह खुद इन्वाल था तो बारी के नजल ले रहा था लेकिन जिस प्रकार से आपरेशन किया जिस बारी के से किया हमारी सेना की शक्ति का मुझे नया परिचे हुआ जी हमारी सेना में ये जो सामर्थ है अधूत है जी और मैं तो सर जुगा कर नंको नमन करता हूं कितनी बारी के से इतनी परफेक्ट लिए उन्होंने प्लान किया और इसलिए गर्व होता है हमारी सेना पर सर्जिकल स्ट्राइक्स के अबजेक्टिव क्या थे क्योंकि अभी भी गुस्पैटी आ रहे हैं क्रॉस बॉर्डर टेररिजम अभी भी है कश्मीर में वाइलेंस का स्तर अभी भी कम नहीं हुआ तो क्या वो एक डेटरेंट की तौर पर इस्तमाल किया गया था लेकिन उसके बावजूद ये सब कुछ हो रहा है तो क्या सर्जिकल स्ट्राइक्स और भी होंगे या एक पॉलिसी बन गई है कि क्रॉस बॉर्डर हम करेंगे हॉट परस्यूट हम करेंगे पहली बात है कि इन चीजों को मैं मेडिया के सामने कहना उचित नहीं मानता हूँ वो ठीक नहीं होगा मेरे लिए किस किस रण नीति से चलना कैसे चलना वो जिस तर पर होता है वहां हो रहा है होता रहा है दूसरा 65 की लड़ाई हुई विवाजन हुआ उद दिन भी लड़ाई हुई तो एक लड़ाई में पाकिस्तान सुधर जाएगा यह मुझे लगता है कि सोचने में बहुत बड़ी गल्ती होगी पाकिस्तान को सुधरने के लिए तो अभी और समय लगेगा पाकिस्तान की बात है आपने जब ओथ टेकिंग के टाइम आपने नवाज शरीफ को नियोता दिया आप खुद लाहोर चले गए इमरान खान के शपत लेने से पहले आपने उन्हें मुबारक बात दी उस वक्त तो लोग कह रहे थे इतनी उतावले क्यों हो रहे है मोधी जी कुंग्राचुलेट करने में क्या नोबेल प्राइस उनका गोल है क्या और आपने इतने कदम उठाएं लेकिन इसके बावजूद भारत-पाकिस्तान संबंध बिल्कुल ही खतम से हो गए है डायलॉग शुरू नहीं हुआ है तो अब जब इमरान खान आ गए है और उन्हों नंबर वन भारत ने कभी भी चाई UPA सरकार हो चाई NDA सरकार हो भारत की किसी भी सरकार ने भारत के किसी भी प्रधान मंत्री ने डायलॉग का विरोध नहीं किया है यह हमारी कंसिस्टन पॉलिसी है कि हम बाचीत के पक्षमे हैं हमारे देश की एकंसिस्टन पॉलिसी यह य हमारी के लिए तयार हैं हमारी कंसिस्टन्ट पालिसी है सभी विशयों पर चर्चा करने के लिए तयार है ऐसा नहीं कि ये विशयों वोंपर तो नहीं करेंकेIns Leaf करेंके बैरत का बहुत स्ट्रॉंग है हमारा कहना इतना ही है की वन बंदूग मैं बात्ची सुना ही देती है आतकवाग बंध होना चाहिए और इस पर हम लगातार दबाव बनाई हुए है हमने दुनिया में वाताण बनाया है आज टेरिस्टों को मदद करने वाला पाकिस्तान अलग थालग पड़ गया है यह अकिकत है और दूसरी बात है घटनाएं भी सिमिध हुई है आज मानोता में विश्वास करने वाले कानून में विश्वास करने वाले देश की एक खंडिता में विश्वास करने वालों का हाथ उपर है तो आप क्या इम्रान खान के जो बयान है उन पर आप कुछ सिंसियरिटी देखते हैं मसला अगर वो आपको नियोता दे सार्क सम्मेलन में शिरकत करने के लिए तो क्या आप इसलामबाद जाएंगे सार्क में अगर सार्क हेड्स अफ गवर्मेंट मीटिंग के अगर वो अगर नियोता देते हैं तो पुरानी कहाँ बहता है बैन विल रिच दे ब्रीच उसी को मैं दोराओं को और क्या कहूंगा चलिए अब हब चाइना के बात करते हैं आप शी जिन पिंक को गुजरात ले गए आप बारा या तेरा वारी मिल चुके हैं लेकिन जवाब में भारत को दोकलम मिला, क्या आप भी जवालना नहरू की तरह धोका खा गए ? दोकलम में भारत ने क्या क्या किया उसके आधार पर भारत का मुल्यांग कन होना चाहिए और भारत के साथ अथा कोई घटना नहीं गटी जिसको आप धोका कह सकते हैं लेकिन हमारा मुल्भूत रहा है कि हम पडोसी देशों से मित्रता चाहते हैं यह हमारा मुल्भूत सिद्धात रहा है और सिरब इस सरकार का नहीं हिंदुस्तान के सभी सरकारों का रहा है कि हम पडोसी से अच्छे समझ चाहते हैं हम पडोसी देश सारे हमारी तरह ही आगे करीब करीब इतनी ही याक्रा होती है कि ज़्यादा फर्क नहीं है कि आप अगर हिसाब लगाएंगे क्योंकि अब इंटर्डेश्टल फॉरम बहुत बन गए है तो आपको जाना ही पड़ता है समीड है बिने बिने प्रकार की अचा प्रदान मंत्री से नीचे के लेवल का करते है तो वहां आवाज सुनाएं नहीं देती है तो यह परकार से अनिवार यह हो गया पहले तो एक युएन जनरल एसेमली हुआ करती थी तो एक बार चले गए और वहां दुनिया के लोगों के सामने अपनी बात बता कर क्या आते था आज ऐसा नहीं है जी ट्वेंटी है पता रहें किस रहें कितने बन गए तो मैं बोलने जाओंगे तो भी चार नम मेरे छुड़ जाएंगे तो वह अनिवा यह हो गया है और वो मेरे साथ नहीं मनमुन सिंचो के भी करना पड़ता था मेरा इतना ही है कि मैं जाता हूं अगर एक देश पर बगल की एक दो देश करके आता हूं तो कम घर्चे में कम समय में अधिक काम हो सकता है तो मैं भारत के दुनिया भर के अंदर अपनी बात पहले जो जाते थे तो कोई नोटिस ही नहीं करता था जहां जाते थे वहां भी कोई नोटिस नहीं करता था जहां से जाते थे उनको पता नहीं था गया गया अब मेरा के साथा है कि मैं जाता हूं तो पता भी चलता है क्योंकि मैं वहां लोगों से मिलता हूं कुछ काम करता कुछ नेने करता हूं और मैं मानता हूं देश के लिए मुझे करना चाहिए इसके लिए कोई मुश्किल काम हो रहे हैं जब आप बनारज गए थे 2014 में आपने कहा था मां गंगा ने मुझे बुलाया है लेकिन क्या साड़े चार साल बाद अभी भी गंगा क्लीन अप एक्शन पूरा नहीं हुआ आपको लगता है आपका वाइदा पूरा नहीं हुआ अभी तक यह बात मैं आज भी मानता हूं जब टीवी के लोग मुझे पूछ रहे थे तो बेरे भीतर से निकली हुई है जब आवाज थी हुआ मां गंगा ने बुलाया है और एक बेटे के रूप में मैंने इमानदारी से प्रयास किया है पांच राज्य इसके साथ साथ लेकर कि मुझे चलना है अभी तो चार राज्यों में भाज़ेपा की सरकार है तो थोड़ा सरर्ण हो गया पहले अलग अलग सरकारे थी तो उनका अपना प्रात्पिक्ता कुझ अलग थी मैं किसे को दोस्त देना नहीं चाहता हूँ लेकिन हमने एक काम जृरूर किया जब राजी गण्धी के जमाने से इतने पैसे खर्च किये गये यह सफलता क्यों नहीं मिली तो हमने उसका पूरा अध्यन किया अध्यन करने के बाद उसमें जो कमिया थी उसको कैसे ठीक किया तो हमने पूरी रणदीती उस प्रकार से बनाई और काफी अच्छा प्लानिंग करके काम किया है अब आप देखिए 120 साल पुराना एक नाला जो करोडों लीटर पानी गंदा पानी गंगा में डालता था एक सो बीस साल के बाद अभी वो बंद किया रहे हैं अभी चार हजार गाओं जो गंगा के तरफ पर हैं वो सभी ओपन डेफिकेशन फ्री हो गए हैं जीतने भी नगरपाली काये महानगरपाली काये हैं अभी में बनाज गया तो वहां भी बहुत बड़ा है एस्टिपी का प् लगता है दो दो तिन तिन साल के प्रजयक होते हैं सारे चल रहें कई मात कई हो चुके हैं कई हो रहें अब दूसरा जो बड़ा चलेंजी काम आने वाला है वो जितनी नदिया जूडती है गंगा जी में बोबी तो किसे गां हो या नगरपाली के के निकर भाभी तो गंदा दिखाई देने लगी है लेकिन इससे मैं संतुष नहीं हूँ यह तो भी लेकिन हम हमारे दिशा सही है हमने जीन जीन चीजों को हाथ में लिया है सही दिशा में पकड़ा है और यह हो जाएगा उसी प्रकार से कॉंट्रेक्स हिस्टिम हमने अब उसकी कैपसिटी बहुत आई है और जो कॉंट्रेक्टर हैं उनको भी 15 साल तक उसको मेंटेन करने का काम दिया है ताकि ऐसा नहों कि मुंसिपाल्टी चला न पाए और इसलिए वह बंद हो जाए फिर से गंदा पानी जाना शुरू हो जाए तो इन स्यारी चीज़ों को लेकर कर रहे हैं और मैं मानत हो कि यह परणाम मिलेगा तो चुनाव आप बनारस से ही लड़ेंगे क्योंकि चर्चा में आया है कि शायद आप पूरी से लड़ें ऐसा है कि बढ़िया वालों को भी तो कुछ काम मिलना चाहिए चलता रहता है चलिए अंत में प्रधान मंत्री जी आप से पूछूंगी कि आप पहली बार के संसद हैं आपको संसद में आके कैसा महसूस हुआ और क्या आपने सूचा भी कभी कि राहूल गादी आके आपको गले मिलेंगे और फिर आंख मारेंगे साइड में बैठे वोए व्यक्ति के साथ उस वक्त कैसा महसूस हुआ आपको और इन साड़े चार सा जो आप सांसद रहें उसके बारे में जो अपस औंद डाउंस थे उसका कुछ बताए हैं हमें हमारी सोफ़ारों हैं ग्रहन चर्चा हो यह बहुत जरूरी है नहीं है लेकिन सांसद दर्थी से जुड़ा हो तो किसी भी दल्गा हो उसको बहुत बारीकियों का पता होता है जो सरकारी फाइलों में रिफलक्ट नहीं होती है जितनी जादा भहस होती है उस मन्थन में से अमरित निकलता है और इसलिए मैं इस बत का हगरे हूँ कि बहुत ब्यापक चर्चा हो खुल करके चर्चा हो और इशू की बारीकिय की चर्चा हो दुर्भागे से यह दिरी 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 दिर कम होता चला जा रहा है इससे देश का बहुत नुक्षान हो रहा है मानो आट गंटे बहस होती है तो आट गंटे तक सरकार को घेरने का मुका मिलता है सरकार की बारिकियों से आलोचना करने का मोका मिलता है इससे सरकार में बैठी हुई जो बिरोक्रिसी है वो भी चोकनी हो जाती है उनको भी लगता है अभी तो सिरफ राज नेताओं पर चिटा कैसी हो जाती है पॉलिटिकल मायलेज किसी का कम किसी का अधिक होकर के बाद चिटाओं व्यवस्ता पर जो दबाव पैदा होना चाह promotions का का म् है व्यवस्ता पर दबाव पैदा हो हर बिरोके से को लगना चाहिए पहले तो ये LAQ आता था तो पुरे बिरोके से हिल जाती थी आज वो स्थिति नहीं रही है यह चिंता का विशय है और इसलिए मैं चाहूंगा कि लोकतंत्र में हमारी संसद और जागरत हो और सजग हो हमारे संसद जो चुनकर के हाते हैं को अपनी बात बताने का आवसर मिले मुठी भर लोग इसको दबोज करके बैठ गए हैं उन्होंने लोकतंत्र का बहुत मुक्षान किया है तो आखरी सवाल प्रधान मंची जी की साड़े चार साल के बाद आपको अपने टेन्योर में आज प्राइम मिनिस्टर आपको कोई रिग्रेट किसी चीज़ के बारे में रिग्रेट और सबसे अच्छा क्या लगा आपके टेन्योर मे जो क्या काम था जो आपको लगता है कि ये काम करने में बहुत आनंद आया और ये काम रह गया ये रिग्रेट देखिए ये निनने मैं जनता पर छोड़ देता हूं कि मैंने जो काम किया है उस काम से उनको संतोष है कि नहीं है अच्छा लगा या नहीं लगा यह एक बात जरूर है जो इसका मुझे असीर्य तो नहीं है जो एक लूटियन दूणिया मानते हैं उसको मैं न अपने में ला सका हूं न अपना बढ़ा सका हूं क्योंकि नहीं मैं अपने में लाना तो चाहता नहीं था क्योंकि मेरा बेग्राउंड अलग है तो एक नॉन एलिट वारी दुनिया का मैं प्रतेनी दी हूँ इस प्रकार से तो उनको मैं जीत नहीं पाया हूँ, कोशिश कर रहा हूँ, कैसे जो तत्व है, उनको कैसे जीत पाऊँ कोशिश करूँगा एक बहुत बढ़ी जिम्यदारी थी आपको जो दी गई थी अब 4.5-4 साल में किस बात की आपको बहुत आनद आया एरेप्रेसेंटिंग इंडिया देखिये मुझे हर पल आनद आया है बने हर काम आनद से किया है हर श सक्षु के क्योंकि मेरे हर काम में सच्थता है पवित्रता है इमांदारिय है और स्वासो करोर डेश से आगे पीछे कुछ नहीं है और इसलिए हर पल काम करता हूं इतनी महानत करता हूं और इसलिए मैं उसमें से ये आनंद और ये आनंद नहीं, ऐसा नहीं निकाल सकता हूँ. धन्यवाद प्रधान नंत्री जी. धन्यवाद जी, आपको भी धन्यवाद फिर से एक बार नववर्ष की देशवासियों को, धर्शकों को, एनाई को, सबको बहुत अचुक पामना हैं. धन्यवाद. करो बाता हैं. ऩर कामना हैं. इंद प्रियों को, न हुआ एक बहुत नहीं उमा भी खवारकान को, भी विल्एंदे जी आन्यवाद. दो दो गल, औकुझ, कर में एक लिल्डाद दितुकता हैं.